Welcome back to your own channel Chart Commando friend. चलिए देखते हैं कल Nifty एंड Bank Nifty में आप कैसे पैसे बना सकते हैं, किस स्टॉक में कमाई के मौके हैं, आपको किस स्टॉक कमा एक आरबीआई की क्रेडिट पॉलिसी भी है 10 बजे, वो भी याद रखना इवेंट। और बिल्कुल उस इवेंट की वजह से Nifty और Bank Nifty पे दोनों पे भी असर हो सकता है, ज़्यादा असर Bank Nifty पे होगा, तो बिल्कुल 10 बजे तक भी कॉशियस ट्रेड मत करिएगा। कल जैसे डिस्कशन हमने किया था उस तरीके से ये जो ट्रायंगल बना था और इसका गैप अप हुआ और ब्रेकआउट भी हुआ और अच्छा खासा मुंह ऊपर की तरफ दिया है। जो भी हमने एनालिसिस किया था तो फिफ्थ वेव का जो भी कैलकुलेशन था उस हिसाब से अब आ चुका है, लेकिन यहाँ पे आ, दिक्कत ये हुई है कि ये कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस ट्रेड जा रहा है और कंटिन्यूअस ये आ, हमारे राफेल दादा ने भी बताया था और कंटिन्यूअसली ऊपर की तरफ जा रहा है। लेकिन अब यहाँ पे थोड़ा सा इसको रिट्रेस होना पड़ेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि और ऊपर नहीं जाएगा, लेकिन यहाँ पे रिट्रेस लेना पड़ेगा, उसको नीचे आना पड़ेगा, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लेना पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए ग्यारह हज़ार छः सौ के आसपास तक के यहाँ पे जगह है, लेकिन वो डायरेक्टली नहीं आएगा। एबीसी पैटर्न जो करेक्शन है थोड़ा सा नीचे आएगा, फिर थोड़ा ये करके ये इस तरीके से आएगा और यहाँ से फिर हमें और एक ऊपर की तरफ मुँह देगा। तो इस तरीके से हमें काम करना है। तो हम कल एग्जैक्ट क्या कर सकते हैं, कौन से लेवल पे हमें ट्रेड कर सकते हैं, वो हम देखेंगे यहाँ पे। तो अगर ये क्लोजिंग का लेवल आप देखेंगे तो इसके नीचे हमें शॉर्ट करना चाहिए कि 800, 800, ग्यारह आठ सौ के नीचे यहाँ पे सेलिंग के लिए तैयार रहिए आप। और ग्यारह आठ सौ के नीचे कंफर्मेशन मिलता है, डिसिसिवली ब्रेक करके वहाँ पे क्लोज होता है, तो यहाँ पे हम ग्यारह आठ सौ के नीचे सेलिंग का सोचेंगे। और ऊपर के चांसेस थोड़ा सा कम है ग्यारह नौ सौ के ऊपर, लेकिन यहाँ पे बेरिशनेस के ही ज़्यादा चांसेस है। तो यहाँ पे अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे प्लान कर सकते हो। ग्यारह आठ सौ के नीचे कैंडल तो सेलिंग वाली है, लेकिन कंफर्मेशन का इंतज़ार करना पड़ेगा। डेली में तो सेलिंग वाली दिख रही है, ये एक्सपायरी प्योर एक्सपायरी कैंडल है, तो सेलिंग वाली ही कैंडल है, लेकिन इसका कंफर्मेशन के बाद ही हम यहाँ पे शॉर्ट करने का आ, सोचेंगे। और उस तरीके से मैंने लेवल भी बता दिया। डिटेल लेवल्स मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम अगर ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे ज्वाइन करिए, <clears throat> link पे क्लिक करके आप जा सकते हो, या यहाँ पे Chart Commando डायरेक्ट टाइप करिए, वहाँ पे अकाउंट ओपनिंग के भी बहुत सारे ऑफर चल रहे हैं। तो टेलीग्राम पे ये सारा पिन मैसेज पे आपको आ, आ, जो भी है सारा यहाँ पे ऑफर जो भी है यहाँ पे मिल जाएंगे। और आज के अगर आज का भी हम देखेंगे तो यहाँ पे देखिए जो चारों के चारों हमने स्टॉक दिए थे, चारों के चारों वहाँ पे शेर की तरह भागे हैं और बहुत अच्छे मुंह दिए हैं। हाँ, थोड़ा गैप अप ओपनिंग ज़रूर हुई है, लेकिन दोबारा उन्होंने एंट्री दी है, तो बाय एंट्री मिली है। अपोलो हॉस्पिटल देखिए या एच सी एल टेक्नोलॉजी देखिए, सारे एकदम शेयर की तरह भागे हैं। और देखिए टाटा टी सी एस भी यहाँ पे अपॉर्चुनिटी तो बिल्कुल दी है उन्होंने। और इन्फोसिस भी देखिए, सारा हमने जो आईटी सेक्टर था और आईटी सेक्टर पे हमने हाथ रखा और आईटी सेक्टर फिर भागने लग गया। और मैंने देखिए अभी थोड़ी देर पहले ये पौने सात बजे लगभग ये क्रूड का भी यहाँ पे चार्ट दिया है, तो ये इसके अकॉर्डिंगली आपके ट्रेड प्लान कर लो, आप कमा लो और हर कोई कमाएगा। ये सीरीज़ के अंतर्गत ये हम दे रहे हैं। तो बिल्कुल <clears throat> यहाँ पे देखिए अभी Bank Nifty का भी हम देख लेते हैं यहाँ पे, और दे, ये देखिए क्लियरली यहाँ पे सेलिंग प्रेशर की कैंडल बनाई है, लेकिन देखिए गोलमाल है बाबा, सब गोलमाल है। ये देखिए यहाँ पे भी सेलिंग प्रेशर की कैंडल बनाई, मार्केट ऊपर गया, लेकिन अब ऊपर जाने के चांसेस नहीं है, आ, नहीं है बोलने से ज़्यादा कम है, क्योंकि कुछ लोग गलतियाँ निकालने के लिए बैठे ही है। ऐसा नहीं है, मैं भी गलत हो सकता हूँ, ये मैं हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूँ। और बिल्कुल ये हमारा एनालिसिस है, आपका खुद का एनालिसिस करिए, फाइनेंशियल एडवाइज़र का आपका ज़रूर सलाह ले सकते हैं आप। तो यहाँ पे देखिए twenty three thousand one hundred के नीचे मैं यहाँ पे सेलिंग का सोचूंगा और उस हिसाब से मेरे ट्रेड प्लान करूँगा। और यहाँ पे सेलिंग के लिए आ जाते हैं तो ये पहला टारगेट, दूसरा टारगेट ये रहेगा। तो यहाँ पे बाईस हज़ार नौ सौ के लेवल हमें दिख सकते हैं और यहाँ से एग्रेसिवली नीचे आएगा तो फिर बाईस हज़ार सात सौ पचास तक के लेवल हमें दिख सकते हैं। इसलिए ट्रेड का प्लान करिए उस हिसाब से। कल मैं कौन से स्टॉक लेने वाला हूँ, तो ये देखिए मैंने महिंद्रा एंड महिंद्रा को मैंने बाइंग के लिए चॉइस करा है। क्यों चॉइस करा है, तो यहाँ पे अगर आप देखो, वैसे तो ये इनडिसीजन कैंडल है, ऊपर की तरफ गया है मार्केट, लेकिन यहाँ पे राफेल दादा थोड़ा सा और बता रहे हैं। तो यहाँ पे और अगर टाइम फ्रेम का कंफर्मेशन ले हम मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करें तो देखिए यहाँ पे ये पैटर्न बना है, ये पहले ये पैटर्न बना और फिर देखिए ये यहाँ से फिर और एक पैटर्न बना और इसके बाद फिर ऊपर की तरफ इसने ब्रेकआउट दिया, ठीक है। तो यहाँ पे अभी देखिए ये पैटर्न बन रहा है और यहाँ पे देखिए इस पैटर्न को मैं क्या नाम दूँ, तो इस तरीके से यहाँ पे क्या नाम देना है आप कमेंट करके बताइए। अजीब से स्ट्रक्चर को क्या नाम दूं, इस पैटर्न को मैं क्या नाम दूं। तो बिल्कुल ये कुछ तो भी नाम दीजिए और कमेंट में लिखिए वहाँ पे कि आपने क्या नाम दिया है। और बिल्कुल ज़बरदस्त पैटर्न ब्रेकआउट कल हो सकता है और छोटे टाइम फ्रेम में उस हिसाब से आप प्लान करिए। इसके लेवल मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा, अभी लेवल मैंने ड्रॉ नहीं किए हैं। और एच डी एफ सी का अगर देखेंगे, H D F C life हम बहुत दिन दिन से इसको ट्रैक कर रहे हैं और देखिए हमारे ये दोनों तीनों स्ट्रेटजी में ये बैठ चुका है ऑलरेडी। और देखिए राफेल दादा को भी ये सपोर्ट लेके, जिन्होंने देखिए राफेल का कोर्स किया होगा और फ्री में है कोर्स, खाली अकाउंट ओपन करना है और ये पूरा कोर्स मिल जाएगा आपको। देखिए राफेल दादा को कैसे और बारीकी से एडवांस लेवल पे यूज़ करना है वहाँ पे आप सीख चुके होंगे। ये देखिए ये सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ जा रहा है तो ये ज़्यादा बुलिश होता है और बुलिश प्रेशर की कैंडल भी बन चुकी है यहाँ पे। अगर हम 75 मिनट्स में आते हैं तो यहाँ पे देखिए वही पैटर्न और ये तो ब्रेकआउट तो हुआ ही है फॉलिंग वेज का, लेकिन यहाँ पे 30 मिनट में और दिखाता हूँ मैं। तो ये ब्रेकआउट हुआ था, पहले हमने यहाँ पे बाय कराया था, फिर यहाँ पे बाय कराया था। और अभी देखिए ये बड़े टाइम फ्रेम में कौन सा पैटर्न हो रहा है, इस पैटर्न को क्या नाम दूँ, इस अजीब से स्ट्रक्चर को क्या नाम दूँ, कौन से वीडियो का है इंतज़ार, मैं हूँ ना। प्राइस एक्शन का वीडियो आपको फ्राइडे को मिलेगा आठ बजे, टेंशन मत लीजिए। और यहाँ पे देखिए कौन सा पैटर्न बोल बन रहा है, नीचे नाम बिल्कुल आप टाइप करके लिख सकते हैं। मारिको नेक्स्ट है, आ, मारिको भी बहुत अच्छा पैटर्न यहाँ पे बनाया है इसने। और डेली में भी देखे तो एक यहाँ पे कैंडल डेली का थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, लेकिन यहाँ पे राफेल सपोर्ट ले रहा है। और यहाँ पे 75 मिनट में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे देखिए एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट जैसे हो रहा है। और अगर बारीकी से आप देखेंगे तो ये जो पैटर्न बना था इसका ब्रेकआउट होके इसका रिटेस्ट भी हुआ है। तो बिल्कुल ये रितेश नहीं बोल रहा हूँ, रिटेस्ट। तो यहाँ पे बिल्कुल ये रिटेस्ट को भी आप ट्रेड कर सकते हो अच्छे तरीके से। और ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट भी हुआ है। इसके सारे लेवल्स तो मैं दूंगा ही, मैं शॉर्ट में यहाँ पे दे देता हूँ आपको लेवल्स। तो इन लेवल के लिए हम कर सकते हैं बाय। यहाँ पे शॉर्ट का एक ट्रेड दे रहा हूँ टीवीएस का। टीवीएस देखिए यहाँ पे ऊपर की तरफ गया है, सपोर्ट तो लिया है, लेकिन यहाँ पे बेरिश प्रेशर दिखा रहा है। और हम छोटे टाइम फ्रेम में आएंगे तो यहाँ पे मगर मैं रिमूव कर देता हूँ। तो देखिए फिर और वो गाना गाना पड़ेगा, इस पैटर्न को क्या नाम दूँ, तो नाम दीजिए इसको और देखिए क्या होता है। और बिल्कुल इस तरीके से आपके ट्रेड को आप प्लान कर सकते हैं। और जैसे ही रिट्रेसमेंट या ये ब्रेकआउट पे हम यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं और ये इस तरीके से हमारे टारगेट रह सकते हैं। और बिल्कुल इन टारगेट्स के लिए आप ट्रेड कर सकते हो। इस तरीके से हम यहाँ पे कर सकते हैं बिल्कुल यहाँ पे। आ, तो बिल्कुल ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। नए मेहमानों से विनती है कि सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबा के आपका नाम नीचे लिखिए टाइप करके, ताकि मैं आपका खुद वेलकम कर सकूं। तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए, यूं ही खुशी आप बांटते रहिए। Friends, bye bye for now.